तो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Atta Chakki Business के बारे में। दोस्तों Atta chakki का व्यवसाय भारत में एक पारंपरिक और लाभदायक व्यवसाय है। इस व्यवसाय को शुरू करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान में रखना आप लोगों के लिए बहुत ही आवश्यक है। यहाँ पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Atta chakki के बिजनेस के बारे में कुछ पांच कदमों के बारे में बात करेंगे कि आपको इन पांच पॉइंटों को ध्यान में रखकर ही Atta chakki का बिजनेस शुरू करना चाहिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, फुल वीडियो वॉच करें, तभी आपको हर एक जानकारी अच्छी तरीके से समझ में आएगी। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम अपने पहले पॉइंट के बारे में बात करें तो बाजार अनुसंधान करें। दोस्तों आपके क्षेत्र में आटा की मांग और सप्लाई के बारे में जानकारी इकट्ठा करें। दोस्तों सबसे पहले आपको जानकारी इकट्ठा करनी है कि यहाँ पर कैसा कुछ करना है। और दोस्तों हम बात करें कि प्रतिस्पर्धा विश्लेषण करें और समझें कि आपके व्यवसाय को अन्य व्यवसायों से अलग कैसे बनाया जा सकता है। जैसे दोस्तों अगर आप भी Atta chakki का व्यवसाय करते हैं और जैसे और कोई भी Atta chakki का व्यवसाय करता है तो दोस्तों उसके जो व्यवसाय वो करता है उससे आपको अलग कैसे अपना व्यवसाय बनाना है उस पर भी आपको ध्यान देना है। और दोस्तों हम दूसरे पॉइंट के बारे में बात करें तो व्यवसाय योजना तैयार करें। दोस्तों आपके व्यवसाय की योजना बनाएं, अपने व्यवसाय की योजना बनाएं जिसमें लागत, लक्ष्य बाजार और आय की संभावनाएं शामिल हों। आपको एक योजना तैयार करना है उसके। और दोस्तों हम बात करें कि व्यवसाय की पारंपरिक लागत और भविष्य में विस्तार की योजना भी बनाएं। हम तीसरे पॉइंट के बारे में बात करें दोस्तों, जो कि आपका सबसे ज़रूरी है पॉइंट होना चाहिए और इसको आपको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना चाहिए। दोस्तों स्थान का चयन करें। दोस्तों आपको ऐसे स्थान का चयन करना है Atta chakki के लिए एक उपयुक्त स्थान का चयन करें जो बाजार के नज़दीक हो और जहां आसानी से कच्चा माल और ग्राहकों की पहुंच हो। जैसे दोस्तों अगर आप बाजार के आसपास अपनी Atta chakki का व्यवसाय शुरू करते हैं तो दोस्तों जो आपका कच्चा माल है वो भी आपके पास आ सकता है और दोस्तों जो आपके ग्राहक हैं वो भी आपके पास आसानी के साथ और अधिक मात्रा में आ सकते हैं। स्थान में बिजली और पानी की सुविधा का भी ध्यान रखना चाहिए, ये भी दोस्तों आपको बहुत ही जरूरी पड़ जाता है। दोस्तों जो अपना चौथा पॉइंट है वो है लाइसेंस और पंजीकरण। दोस्तों स्थानीय अधिकारियों से आवश्यक लाइसेंस और पंजीकरण प्राप्त करें। तो हम बात करें पांचवें पॉइंट के बारे में तो मशीनरी और उपकरण खरीदें। दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि Atta chakki का बिजनेस शुरू करने के लिए आपको एक Atta chakki की मोटर की और दोस्तों आपको तमाम वस्तुओं की आवश्यकता पड़ती है जो आपकी Atta chakki चलाने में आपका सहयोग करती हैं। जैसे दोस्तों Atta chakki मशीन, साफ सफाई के उपकरण, पैकिंग सामग्री आदि खरीदें दोस्तों। और दोस्तों ये सारी सामग्री आप अच्छी से अच्छी क्वालिटी की खरीदें जिससे उत्पाद की गुणवत्ता में सुधार आए। और दोस्तों आपको अच्छी से अच्छी क्वालिटी की मशीन ही अपनी Atta chakki Business में खरीदना है। दोस्तों इन कदमों का पालन करके आप एक सफल Atta chakki व्यवसाय शुरू कर सकते हैं और दोस्तों इससे आप एक अच्छी खासी लाभ को अर्जित कर सकते हैं।
दोस्तों, ये तो रही कुछ Atta chakki Business के बारे में कुछ पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। और दोस्तों, हम बात करें इससे अधिक कुछ बातों के बारे में, जैसे कि Atta chakki की अगर आप प्राइस जानना चाहते हैं, वही जानना चाहते हैं कि कौन से बिजनेस के लिए कौन सी Atta chakki खरीदें, कौन सी मोटर खरीदें उसके लिए, तो दोस्तों सभी प्रकार की वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने के लिए मिल जाएंगी। आप हमारे चैनल पर जाकर सभी प्रकार की वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ आज की वीडियो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक share करें एंड चैनल को subscribe करें। हम मिलते हैं दोस्तों जल्द ही किसी नई वीडियो के साथ।